ये जो डंडा है इसका इस्तेमाल किस लिए करना है, मैं क्यों इसको लेकर घूम रहा हूँ, वो इसलिए क्योंकि ये जो है बेलन है मेरा। अब इतना बड़ा बेलन, ऐसा बेलन क्यों? वो इसलिए क्योंकि हमें बनाना है warqi paratha. इसके लिए चाहिए क्या क्या? Maida, Ghee, नमक, चीनी और दूध, बस। उसके अलावा बहुत सारी मेहनत। तो ये जो Maida है इससे शुरुआत करते हैं। मैदे में मिक्स करें नमक। ये बना रहे हैं हम warqi paratha यानी layered paratha. काफ़ी सारी लेयर्स इसमें होंगी, कोई साधारण पराठा नहीं है ये। नमक के बाद चीनी, और अब इसमें हम डालते हैं दूध और घी। ये जो पराठा है काफ़ी खस्ता पराठा बनेगा और उसके साथ साथ layered paratha है, लेयर्स इसके अंदर हैं। इन सब चीज़ों को मिक्स करते हैं। इस मैदे को हमने गूंदना है। ये हमने इसमें डाला घी, नमक, चीनी और दूध, और अब इसके साथ पानी, पानी डालकर इसे गूंद लेना है हमने। कभी भी आप रोटी बनाएं, पराठा बनाएं, उसमें ये जो गूंदना है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। जबकि इस पराठे में इतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि ये जो पराठा हमने खस्ता पराठा बनाना है तो इसलिए बहुत ज़्यादा गूंदने की ज़रूरत नहीं है। इस मैदे को गूंदने के बाद आप इसे थोड़ा सा रेस्ट दे दें। इसको आप करीब 15 से 20 मिनट तक गीले कपड़े से ढक कर रखें। अब इसे हम बेल लेते हैं। ये जो Maida है पहले इसे हाथ से फैला देता हूँ और फिर थोड़ा सूखा Maida डाल लें दोनों तरफ। और अब ये डंडे का कमाल, इसे हम बेल लेते हैं। थोड़ा सा सूखा Maida और, और इसे फिर बेल लें। ये बेल लिया हमने इसे। इसमें हम लगाएंगे घी, मेल्टेड घी। घी लगाने के बाद सूखा Maida, और अब इस तरह से फोल्ड करके दबा दें। थोड़ा सा घी और Maida, और आप इस तरह से फोल्ड करें। थोड़ा घी और Maida एक बार फिर। ये Maida डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो लेयर्स हैं, फाइनली ये पराठे में लेयर्स निकलेंगी तो ये जो लेयर्स हैं आपस में चिपके नहीं, इसलिए Maida बहुत ज़रूरी है। अब इसे फोल्ड कर दें इस तरह से, और एक प्लेट या किसी बर्तन में या ट्रे में आप रख कर सूखा Maida लगाकर अब इसे फ्रिज के अंदर रख दें। इसे फ्रिज के अंदर करीब 15 से 20 मिनट तक, कम से कम 15 से 20 मिनट तक रहने दें। पराठे का मज़ा तभी आता है जब उसमें जो परत है वो काफ़ी सारी हो और एकदम खिली खिली हो। अगर वो परत अच्छी नहीं हुई तो पराठा बढ़िया नहीं। इसलिए परत के लिए मेहनत बहुत ज़रूरी है। अंदर इसमें हमने रख दिया है जो पूरी तरह से हमने डो को बनाया था, उसके बाद में घी लगाकर रोल करके हमने अच्छी तरह से रख दिया है। देखते हैं क्या हाल है उसका। ठंडा तो है। अब इसे एक बार फिर हमने रोल करना है। इसे बेल लेते हैं सब तरफ से। एक बार फिर इसी तरह से घी या मक्खन लगाकर अच्छी तरह से इस पे फैला लेते हैं हम, और साथ-साथ इसके ऊपर थोड़ा सा Maida, तो ये सूखा Maida छिड़क दें इसके ऊपर आप। ये लीजिए, सूखा Maida हो गया। और अब इसे फोल्ड कर लेते हैं हम। फोल्ड कर लिया। एक बार फिर इसको प्लेट में रख के फ्रिज में रखते हैं इसे हम ठंडा होने के लिए, ताकि इस पराठे की जो लेयर्स हैं वो बने बढ़िया। अभी काम ख़त्म नहीं हुआ है, समाप्त नहीं हुआ है, वो इसलिए क्योंकि पराठा भी बनाना है, पकाना है। लेकिन उससे पहले अभी तक कितनी बार हमने मक्खन लगाया और इस तरह से फ्रिज में रखा? दो बार। एक बार और रखना है, यानी तीन बार। Welcome back. मैंने तो बहुत काम कर लिया इस बीच में, बहुत सारे और तैयारी करनी थी जिसको मैंने कर लिया है। तवा भी तैयार है और एक लेयर उसकी और लगा ली है। जो हमारा पराठा है वो हम तैयार कर लेते हैं। इसमें तीन बार हमने घी लगाया है और अब बारी है इसे पकाने की। इसको ऐसे तो नहीं पका सकते, इसको पकाने के लिए बेलना पड़ेगा हमें एक बार और। अब इस समय आप ये देखें, यहाँ पर ही आपको कितनी लेयर्स दिख रही हैं और ये तीन बार हमने किया है तो सोचिए कितनी लेयर्स होंगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये जो लेयर्स हैं इसको आप संभाल के रखें। अभी तो खैर लेयर्स पता नहीं इतनी चलेंगी, पकने के बाद में थोड़ी ज़्यादा पता चलती हैं। फ्रिज में रखने के बाद में ये जो Maida है काफ़ी इसमें रेजिस्टेंस आ जाती है, मतलब ऐसा लगता है कि हम इसे बेलते जा रहे हैं और वापस खिंचता जाता है, बेलते जाते हैं और वापस खिंचता जाता है। खैर कोई बात नहीं, करना तो पड़ेगा ही। अब हमने इसे बेल लिया है और बेलने के बाद इसे पकाना है। अब ये जो तवा है, इतना बड़ा तवा भी छोटा है, तो क्या करें, वैसे भी इतना बड़ा पराठा थोड़ी हम बनाते, एक व्यक्ति को बहुत बड़ा पराठा तो खा नहीं सकता, तो उसके लिए आप इस तरह का कोई कटर ले लें इसको थोड़ा सा मैदे में डाला और अब ये काट लिया। जिस तरह से कुकीज़ या बिस्किट काटते हैं उसी तरह से इन पराठों को हमने काट लिया है। और अब आप देखिए ये जो पराठे हैं इसकी थिकनेस। अब इसको निकाल कर आप एक बार फिर फ्रिज के अंदर रखें। गेस्ट आ चुके हैं, सारा खाना परोस दिया है आपने, अब बारी है गर्मा गर्म पराठे बनाने की। फ्रिज में से निकालें और इसे पकाएं। ये पराठे एकदम ठंडे और गरम तवा, इसे हम पकने के लिए रख देते हैं। और इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता, लेकिन ज़रूरी है कि आप इसको ठंडा करके तभी पकाएं। ये आप देख रहे हैं जो पराठे हैं थोड़े से मोटे रखें, ये काफ़ी खस्ता पराठे होते हैं, यानी आपने पकड़ा और टूट गया, जैसे छुई मुई के पराठे। जब पराठे आप सेक रहे हो तो उसके लिए अगर आप थोड़ा सा मोटा तवा लेंगे तो अच्छे सिकेंगे और बढ़िया पराठे बनेंगे। इस पराठे की जो खासियत है वो यही कि इसमें काफ़ी खस्तापन है। इसका जो हमने डो गूंदा था वो काफ़ी खस्ता था, काफ़ी शॉर्ट था। आपने सुना होगा शॉर्टनिंग। शॉर्टनिंग का क्या मतलब होता है? शॉर्टनिंग होता है फैट को भी हम शॉर्टनिंग कहते हैं। तो इसमें हमने जो घी डाला है वो हो गया शॉर्टनिंग। केक्स में भी शॉर्टनिंग का आपने नाम सुना होगा। अब ये शॉर्टनिंग होता क्या है, चलिए बता देता हूँ आपको मैं। जो गेहूँ होती है, अब गेहूँ का आटा होता है, Maida होता है, उसमें जो प्रोटीन होता है उसका नाम क्या होता है मालूम है आपको? चलिए बता देता हूँ, ग्लूटेन कहते हैं। तो जो चीज़ ग्लूटेन स्ट्रैंड्स को शॉर्टन करे तो वो होती है शॉर्टनिंग। अब शॉर्टनिंग से क्या होता है? शॉर्टनिंग से वो चीज़ खस्ता हो जाती है, ऐसे क्रिस्प हो जाती है जैसे कि समोसे में या ऐसे पराठे के अंदर। अगर एकदम प्लायबल हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, तब वो शॉर्टनिंग नहीं हुई। अगर ग्लूटेन को आप जो भी कोई चीज़ उसके स्ट्रैंड को शॉर्टन करे वो शॉर्टनिंग। तो यहाँ पर घी, थोड़ा सा घी लगा दिया और अब पलट के दूसरी तरफ से भी घी लगाया। अब आप देखिए ये पराठा जो एकदम क्रिस्प करारा, और ये देखिए ये इसकी परत जो है वो कैसे कैसे खुल रही है ये, लेकिन ये पूरी नहीं खुलेंगी ऐसे, वो कैसे खुलेंगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप ये पराठा ले लें और जब आपने पका लिया, सर्व करने से पहले आप इसे हाथ से थोड़ा सा मोड़ लें। किस तरह से, गरम गरम पराठा है, हाथ में सब लोग नहीं कर सकते, तो थोड़ा कागज़ ले लें और उसके बाद अब देखिए इसके अंदर बिल्कुल कुछ लग ही नहीं रहा है कि कुछ घी डला हुआ है, कुछ चमक नहीं रहा है। तो वाह, परत भी नज़र आ रही है हमें, लेकिन थोड़ी सी और परत निकालने के लिए दोनों हाथ से आप इस तरह से ये देखिए, बस इतना सा मोड़ें और उसके बाद आपको ये परत ही परत दिखाई देंगी इस पराठे में से। और जब आपने इस तरह से कर लिया तो बिल्कुल इंतज़ार ना करें, अगर आपने खाना है तो तुरंत खा लें, दूसरे को देना है तो प्यार से गर्मा गर्म पराठा दें इसी तरह से। और जैसे वो मुंह में डालेंगे तो लगेगा कि ऐसा पराठा उन्होंने पहले कभी नहीं खाया और आपसे रेसिपी ज़रूर मांगेंगे, ये गारंटी है। नहीं मांगे तो आप फिर भी बताएंगे, नहीं बताएंगे? जी हाँ, चलिए एक चीज़ बता देता हूँ, खाना जब भी बनाएं तो जितनी भी रेसिपीज़ हैं दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। मैं करता हूँ ना, आप भी करें।
Warqi paratha. Warqi paratha बनाने के लिए हमें चाहिए Maida चार Cup, दूध एक Cup, चीनी ढाई छोटे चम्मच, घी तीन चौथाई Cup, नमक स्वाद अनुसार।